है, निम्न में किसका अर्थ जल होता है? हमारा पहला क्वेश्चन है, निम्न में किसका अर्थ जल होता है? ठीक है बच्चों, ऑप्शन ए है पेट्रो, ऑप्शन बी है टर्बो, ऑप्शन सी है नाइट्रो और ऑप्शन डी है हाइड्रो। तो इसका आंसर क्या होगा? हाइड्रो। अब आइए हम लोग इसको डिस्कस करते हैं कि इसके पीछे का कंसेप्ट क्या है और इसका अर्थ जल क्यों हुआ, इस चीज़ को हम लोग देख लेते हैं। ठीक है बच्चों, देखिए तो यहाँ से हम लोग को क्या मालूम चल गया, यहाँ से हम लोग को मालूम चल गया कि हाइड्रो का मतलब होता है वाटर। हाइड्रो का मतलब क्या होता है बच्चों? वाटर होता है। ठीक है, अब इसका कंसेप्ट अगर हम लोग देखेंगे तो हम लोग को मालूम है कि पीरियोडिक टेबल का सबसे पहला एलिमेंट है वो एक गैस है जिसका नाम है हाइड्रोजन। तो यहाँ से हमको क्या मालूम चला कि हाइड्रो का मतलब वाटर और जेन मतलब जनरेट करने वाला, यानी कि बनाने वाला। तो यहाँ से हम लोग क्या बोल सकते हैं कि हाइड्रोजन एक ऐसा गैस है जो वाटर बनाता है। यहीं से वाटर का नाम डिराइव किया गया हाइड्रो, या फिर बोल सकते हैं कि हाइड्रोजन गैस का नाम इसीलिए हाइड्रोजन दिया गया। आइए अब हम लोग देख लेते हैं कि नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, पत्तियों में गैसों का आदान प्रदान कहाँ होता है? पत्तियों में गैसों का आदान प्रदान कहाँ होता है? ऑप्शन ए सिरा, ऑप्शन बी रंध्र, ऑप्शन सी मध्य सिरा, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर हो जाएगा रंध्र। आइए इसका कंसेप्ट देख लेते हैं। देखिए जो छिद्र होता है ना, उसी को रंध्र बोलते हैं और इंग्लिश में इसको बोलते हैं पोर्स। एक्चुअली <clears throat> पौधों में के पत्तियों में स्पेशल टाइप्स ऑफ पोर्स होते हैं जिनसे गैसों का आदान प्रदान होता है और उनको स्पेशल नाम देते हैं क्या? स्टोमेटा। तो अगर हमसे पूछा जाए कि पौधों में गैसों का आदान प्रदान कहाँ होता है, तो हम बोल सकते हैं पौधों में गैसों का आदान प्रदान पत्तियों के स्टोमेटा के थ्रू होता है। ठीक है, आम भाषा में जिनको पोर्स बोलते हैं, छिद्र बोलते हैं या रंध्र बोलते हैं, इसलिए हमारा आंसर हो गया रंध्र। आइए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, हरे पौधे कहलाते हैं। ऑप्शन ए उत्पादक, ऑप्शन बी अपघटक, ऑप्शन सी उपभोक्ता और आहार श्रृंखला। ठीक है, तो हम जानते हैं कि हरे पौधे क्या होते हैं? स्वपोषी। स्वपोषी यानी इंग्लिश में इनको हम लोग क्या बोलते हैं? ऑटोट्रॉप्स। और जितने भी स्वपोषी होते हैं, ऑटोट्रॉप्स होते हैं, वो किस श्रेणी में आते हैं बच्चों? उत्पादक की श्रेणी में आते हैं। उत्पादक की श्रेणी में क्यों आएंगे? क्योंकि वो अपना भोजन स्वयं बनाते हैं और जो दूसरे प्राणी हैं वो उन्हीं के बनाए हुए भोजन पे डिपेंड रहते हैं। ठीक है, इसीलिए उनको प्रोड्यूसर बोलते हैं या उत्पादक बोलते हैं। ठीक है बच्चों, आइए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन अच्छा क्वेश्चन है। ये क्वेश्चन कह रहा है कि जीव द्रव्यमान ऊर्जा स्रोत का उदाहरण निम्नलिखित में से कौन नहीं है? जीव द्रव्यमान ऊर्जा स्रोत यानी वैसा ऊर्जा स्रोत जो कहाँ से मिलेगा हमको? जीव से मिलेगा। ठीक है, आइए ऑप्शन ए क्या बोले है? पेट्रोलियम। तो निश्चित रूप से पेट्रोलियम क्या है? पेट्रोलियम क्या है बताइए आप लोग। पेट्रोलियम एक तरह का जीवाश्म ईंधन ही ना है, तो निश्चित रूप से जीवाश्म, जीवों के अश्म से बना हुआ ईंधन, तो यह जीव से ही मिलेगा। गोबर गैस, गोबर गैस हम लोग को कहाँ किस चीज़ से मिलता है? गोबर से मिलता है। और गोबर कहाँ से मिलता है? गाय और भैंस। तो गाय और भैंस भी एक प्रकार के जीव हैं, ठीक है, उसके बाद आइए कोयला। तो हम लोग जानते हैं कोयला क्या है, जीवाश्म ईंधन। लेकिन जब हम लोग बात करें नाभिकीय ऊर्जा की यानी न्यूक्लियर एनर्जी का, तो इसमें किसी तरह का कोई ऑर्गेनिज्म इन्वॉल्व नहीं है, इसलिए हमारा आंसर हो जाएगा नाभिकीय ऊर्जा। ठीक है, आइए अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन क्या है? अगला क्वेश्चन पूछ रहा आदर्श ईंधन में कौन सी गैस उत्पन्न उत्सर्जित होती है? आदर्श ईंधन से कौन सी गैस तो सबसे पहले हम लोग को ये जानना होगा बच्चों आदर्श ईंधन क्या होगा। तो हम जानते हैं कि जब भी हम लोग ईंधन का प्रयोग करते हैं उससे हानिकारक गैसें निकलती हैं जिनसे कि प्रदूषण फैलता है। तो आदर्श ईंधन वो होगा जिससे कि कम से कम मात्रा में गैस निकले या फिर किसी प्रकार का कोई गैस ना निकले। तो इसलिए हमारा आंसर क्या हो जाएगा, आइए ऑप्शन देख लेते हैं, मीथेन, ऑक्सीजन, कार्बन डाइऑक्साइड और इनमें से कोई नहीं। तो हमारा क्या हो जाएगा ऑप्शन डी, इनमें से कोई नहीं। ठीक है बच्चों, आइए अब हम लोग अगला प्रश्न देख लेते हैं कि हमारा अगला प्रश्न क्या है। ठीक है, देखिए अगला प्रश्न फैक्चुअल प्रश्न है कि पूछा जा रहा है इसमें कि पवन विद्युत जनित्र में पवन की चाल कम से कम होनी चाहिए। पवन विद्युत जनित्र क्या है? वैसा विद्युत जनित्र, वैसा इलेक्ट्रिक जनरेटर जिसमें इलेक्ट्रिसिटी यानी कि विद्युत प्रोड्यूस किया जाता है किसके हेल्प से? पवन के हेल्प से यानी एयर के हेल्प से। तो उसमें एयर का जो स्पीड है वो कितना होना चाहिए? Option A पंद्रह kilometre per hour, option B डेढ़ सौ kilometre per hour, option C one point five kilometre per hour, option D पंद्रह सौ किलोमीटर पर आवर। तो इसका आंसर क्या होगा बच्चों? 15 किलोमीटर पर आवर। ये एक फैक्चुअल क्वेश्चन है जो आपको याद रखना चाहिए। आइए अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। इसमें पूछा जा रहा है एलपीजी का मुख्य अवयव क्या है। ठीक है, तो सबसे पहले हम लोग को ये जानना होगा कि एलपीजी क्या होता है। आप लोग भली भांति परिचित होंगे कि जो हमारे घरों में यूज होता है गैस, वो एलपीजी ही होता है। ये क्या है? ये है लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस। क्या है बच्चों? एलपीजी का फुल फॉर्म क्या हो जाएगा? लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस। और हमारे घरों में जो सिलेंडर होता है इसी उसमें इसी का यूज होता है, यानी खाना बनाने के लिए हम लोग एलपीजी का ही यूज करते हैं। और वास्तव में ये नॉर्मल ब्यूटेन एवं आइसोब्यूटेन का मिक्सचर होता है। ठीक है, तो आंसर हमारा क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा। ठीक है, अब आप लोगों से यहाँ पे एक प्रश्न है कि हमारा जो घर में एलपीजी यूज होता है उसमें महक रहता है, अब बताइए वो महक किसके कारण होता है? आप लोग कमेंट में हमको बताइए, और अगर नहीं मालूम हो तो पूछ भी सकते हैं, मैं कमेंट में उसका आंसर दे दूंगा। ठीक है, अगला प्रश्न है, निम्न में से किस देश को पवनों का देश कहा जाता है? ये भी एक फैक्चुअल क्वेश्चन है। Option USA, Bharat, Japan, Denmark. तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? डेनमार्क। नेक्स्ट क्वेश्चन अब हम लोग देख लेंगे बच्चों। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। स्लाइड को सर्वप्रथम कंपाउंड माइक्रोस्कोप से देखा जाता है। ठीक है, तो अब यहाँ हम लोग को दो बातें हैं कंसेप्ट जो कि समझना बहुत जरूरी है। देखिए यहाँ जितना भी ऑप्शन हम लोग को दिया गया है सबके लास्ट में एक्स लगा हुआ है। Option A five X, ten X, twenty five X, forty five X. तो यहाँ पे एक्स का मतलब क्या है, सबसे पहले तो हम लोग को ये जानना होगा। देखिए एक्स का मतलब होता है मैग्निफिकेशन। क्या होता है बच्चों?
मैग्निफिकेशन। अगर हिंदी में बात करें तो इसको हम लोग बोलते हैं आवर्धन। अब आवर्धन का मतलब क्या है? देखिए, अगर कोई वस्तु एक गुना है, कोई वस्तु का जो नॉर्मल साइज है और हम हम लोग उसको अगर फाइव एक्स पे देखेंगे तो वो हमें अपने नॉर्मल साइज का पाँच गुना दिखेगा। अगर टेन एक्स पे दिखेंगे तो वो वस्तु अपने नॉर्मल साइज का हमें दस गुना दिखेगा। अगर ट्वेंटी फाइव एक्स पे देखेंगे तो अपने नॉर्मल साइज का पच्चीस गुना दिखेगा। यही इसका मतलब होता है, एक्स का मतलब, यानी वस्तु का जो नॉर्मल साइज है उससे कितना टाइम हम लोग उसको मैग्नीफाई किए, आवर्धित किए, यही एक्स का मतलब है। यूजुअली देखिए, ऐसा कोई नियम नहीं है कि हम लोग कंपाउंड माइक्रोस्कोप में इतना में ही देखेंगे, लेकिन यूजुअली प्राइमरी फर्स्ट टाइम हम लोग जो देखते हैं किसी भी वस्तु को वो टेन एक्स पे देखते हैं। ऐसे आप लोग जब कंपाउंड माइक्रोस्कोप देखिएगा तो उसमें दो तीन या उससे भी ज़्यादा लगे रहते हैं मैग्निफिक मैग्नीफाइड लेंस, मैग्निफिकेशन के लिए लेंस। बट यूजुअली जो फर्स्ट टाइम हम लोग देखते हैं ना बच्चों, वो टेन एक्स में ही देखते हैं। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। बहुत ही हल्का क्वेश्चन है, ऊर्जा का एसआई मात्रक आपसे पूछा जा रहा है और हम सभी जानते हैं कि ऊर्जा का एसआई मात्रक क्या होता है, जूल, जिसको इंग्लिश में हम लोग कैसे लिखते हैं बच्चों, J U L E, joule, ठीक है।